Hello everyone, welcome to Advait education. मेरा नाम है Akshay Mishra और आप पढ़ रहे हैं क्लास 11th फिजिक्स की सीरीज, जिसमें हम अपना chapter Thermal Properties of Matter के बारे में पढ़ रहे हैं। तो प्रीवियस वीडियो में हमने हीट ट्रांसफर के बारे में शुरू किया था और हमने हीट कंडक्शन के बारे में बेसिक चीजें देखी, क्या होता है उससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स बनाए और हमने हीट करंट, थर्मल रेजिस्टेंस के बारे में देखा। अब इस वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे, हम देखेंगे कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होता है। मतलब जब हम किसी भी दो रॉड्स को कनेक्ट करते हैं तो उसके बीच की हम इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी कैसे निकालते हैं, इस चीज के बारे में देखेंगे और उससे रिलेटेड क्या करेंगे, एक न्यूमेरिकल बनाएंगे। फिर हम अपने हीट ट्रांसफर में आगे बढ़ेंगे, कन्वेक्शन के बारे में देखेंगे और रेडिएशन के बारे में देखेंगे। तो यदि आप चैनल में नए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये वाला हमारा सिक्स पार्ट है, इसके पहले हमने पांच पार्ट कंप्लीट कर लिए है। ओके, तो शुरू करते हैं अपना लेक्चर। तो प्रीवियस में हम प्रीवियस वीडियो में हमने क्या किया था, हीट कंडक्शन शुरू कर दिया था और उससे रिलेटेड स्टार्टिंग की चीजें हमने क्या कर ली थी, स्टडी कर ली थी। अब हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि कैसे हम इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालते हैं। यदि रॉड्स कनेक्टेड हो सीरीज में या पैरेलल कनेक्टेड हो तो हम कैसे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे। ओके, तो शुरू करते हैं। फर्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा जब रॉड कैसे होंगे, सीरीज में कनेक्टेड होंगे। तो series combination of thermal conductors. तो जब थर्मल कंडक्टर सीरीज में लगे होंगे तब हम देखेंगे कि उसकी कैसे हम इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी निकाल सकते हैं। ओके, तो चलिए एज्यूम करते हैं, दो ठोक रॉड ले लेते हैं जो कैसे होंगे, सीरीज में कनेक्टेड होंगे और दोनों जब एंड टू एंड जुड़े हुए हैं तो दोनों का एरिया क्या होगा, इस केस में दोनों का एरिया सेम होगा। ओके, दोनों रॉड की लेंथ क्या है, लेंथ भी सेम है और एरिया भी सेम है। फर्स्ट वाला रॉड और सेकेंड रॉड, और दोनों की जो थर्मल कंडक्टिविटी है वो अलग अलग है। इसकी थर्मल कंडक्टिविटी है K2 और फर्स्ट वाले की थर्मल कंडक्टिविटी है हमारी K1। ओके, लेंथ देख लेते हैं दोनों की, तो फर्स्ट की लेंथ L, L1 और सेकंड की लेंथ L2। अब एरिया क्या रहेगा, दोनों एकदम एंड टू एंड कनेक्टेड है तो एरिया क्या रहेगा, लगभग दोनों का सेम ही रहेगा, क्योंकि दोनों क्या है, एंड टू एंड कनेक्टेड है और दोनों का क्रॉस सेक्शन आपको क्या दिख रहा है, सेम दिख रहा है। तो इस केस में क्या होगा, एरिया सेम रहेगा। ओके, तो अब हम इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की बात करें तो हम क्या करते हैं, जो भी हीट ट्रांसफर का केस होता है उसको हम इलेक्ट्रिकल सर्किट से क्या लेते हैं, इक्विवेलेंट लेते हैं और उसी के समान उसको बनाते हैं। तो जब इलेक्ट्रिकल सर्किट में यहाँ पे हीट फ्लो हो रही है और बीच वाली दोनों हिस्से को हम क्या मानते हैं, रेजिस्टेंस मानते हैं एक प्रकार का। और हमने प्रीवियस वीडियो में देखा भी कि थर्मल रेजिस्टेंस की वैल्यू कैसे निकालते हैं हम, एल बाई के ए करके। तो जब ओरिजिनली जब इलेक्ट्रिक सर्किट में रेजिस्टेंस सीरीज में लगे रहते हैं तब हम वहां पे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैसे निकालते हैं, आर ई क्यू, मतलब equivalent resistance R one plus R two करके निकालते हैं। जब इलेक्ट्रिकल सर्किट में रेजिस्टेंस सीरीज में लगे होते हैं, जब पैरेलल में लगे होते हैं तो क्या करते हैं, रेसिप्रोकल सम करते हैं। ओके, और हमें पता है कि रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होती है, हमने क्या डिराइव किया है, आर इज इक्वल टू क्या होता है, एल बाई के ए। ये हमने प्रीवियस वीडियो में डिराइव किया कि थर्मल रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होती है। तो हम क्या करेंगे, इस वैल्यू को यहां एक्सप्रेशन में क्या करेंगे, पुट करेंगे। ओके, तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, अब इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या है, एल बाई के है, तो इक्विवेलेंट लेंथ रखनी पड़ेगी जब मैं इस तरफ रखूंगा तो। तो यहां पे रखूंगा तो मैं कैसे रखूंगा, L one plus L two, दोनों की लेंथ का हम क्या ले लेते हैं, सम ले लेते हैं। तो एक प्रकार की क्या बन जाएगी, पूरी लेंथ इक्विवेलेंट लेंथ बन जाएगी। ओके, डिवाइड बाय के, तो के कौन सा रहेगा, के हमारा अब ये जो रहेगा ये हमारा इक्विवेलेंट के रहेगा जब हम इक्विवेलेंट देखेंगे तो। तो इसी को हमें क्या करना है, इसी की वैल्यू निकालनी इक्विवेलेंट के की। ओके, और क्या रहता है, एरिया, तो एरिया ले लेते हैं यहाँ पे ए, और दोनों का एरिया क्या है, लगभग तो सेम ही है यहाँ पे, तो एरिया की तो एक ही वैल्यू आएगी। ओके, अब R1 की वैल्यू पुट करते हैं, तो R1 की वैल्यू क्या हो जाएगी, L1 K1, और एरिया क्या है, ए ही रहेगा क्योंकि दोनों का एरिया तो सेम है, प्लस R2 की वैल्यू डालें तो L2 K2, और क्या आ जाएगा, A। Area क्या रहेगा, दोनों का तो सेम ही रहेगा। तो ये क्या बन जाएगी, हमारी इक्वेशन बन जाएगी। ओके, अब इस इक्वेशन में यदि हम ये मान लेते हैं, ये नॉर्मल इक्वेशन है, यदि क्या होगा जब दो थर्मल कंडक्टर सीरीज में लगे होंगे तब उसमें हम कैसे निकालेंगे। बट यदि हम ये मान लें कि L1 और L2 बराबर है, यदि हम एक कंडीशन एज्यूम कर लें, if L1 is equal to क्या हो जाएगा हमारा L2 और ये बराबर हो जाएगा L के, तो उस केस में हमारी इक्वेशन क्या बनेगी, उस केस में हमारी इक्वेशन क्या हो जाएगी, ये दोनों L, L1 L2 क्या हो गए, जब दोनों बराबर हो गए तब हम ये एक्सप्रेशन यूज करेंगे, यदि बराबर नहीं है तो हम ये एक्सप्रेशन यूज करेंगे, और एरिया तो लगभग सेम ही होगा। ओके, तो ये इक्वेशन हमारी क्या बन जाएगी, L1 plus L2 मतलब हो जाएगा 2L divide by K equivalent वैसा ही रहेगा, और A equal to L1 क्या हो जाएगा हमारा, L हो जाएगा, L by K one A plus L two भी हमारा L हो जाएगा, L by K two A. Okay, तो यहां से हमें दिख रहा है L by A, L by A, L by A सब में है, तो हम क्या कर सकते हैं, उसको बाहर निकाल के कैंसिल आउट कर सकते हैं। बिल्कुल ऑब्वियसली बात है, L by ए सबसे कैंसिल आउट हो जाएगा। तो क्या इक्वेशन बनेगी, टू बाई के इक्विवेलेंट, ए भी कैंसिल आउट हो गया और लेंथ दोनों की बराबर हम मान लिए, ऐसा ऐसा होगा तब इस केस में होगा, नहीं हुई तो ऊपर वाला फॉर्मूला लगेगा। ओके, और इधर क्या बचेगा हमारा, सिर्फ वन बाई एल भी पूरा कैंसिल आउट हो गया, सिर्फ बचेगा वन बाई के वन और प्लस वन बाई के टू। ये इक्वेशन बचेगी हमारी। ओके, आगे सॉल्व करते हैं इसी इक्वेशन को। तो ऊपर में क्या है टू, नीचे में है हमारा के इक्विवेलेंट इक्वल टू, और क्या था के वन प्लस के टू था। ओके, तो इसको सॉल्व करते हैं। तो प्रीवियस वाले का यदि हम वो लेंगे, एलसीएम लेंगे तो क्या, मतलब दोनों का एलसीएम लेंगे तो क्या होगा, के वन के टू ही आएगा। ओके, तो यहाँ पे क्या आ गया के वन के टू, यहाँ पे क्या था के वन था तो ऊपर में क्या आ जाएगा के टू आ जाएगा, प्लस इसके पास क्या था नीचे में के टू था, के वन नहीं था तो के वन ऊपर आ जाएगा, प्लस के वन। ये दोनों रॉड की क्या है पर्सनल अपनी उनकी खुद की थर्मल कंडक्टिविटी और इक्विवेलेंट निकाल रहे। ओके, तो ये एक्सप्रेशन बन गया। अब क्या कर सकते हैं, इसको रेसिप्रोकल कर देते हैं, के इक्विवेलेंट को ऊपर ले लेते हैं तो क्या आ जाएगी equation, K equivalent divide by two equal to ये के वन के टू, और नीचे अब इसको प्लस माइनस को तो कैसे भी लिख सकते हैं, तो इसको लिख दिया K one plus K two. Okay, अब के इक्विवेलेंट का इक्वेशन क्या आ जाएगी, ये टू को हम उधर दे देंगे तो two K one K two by K one plus K two. तो जब दो थर्मल कंडक्टर्स हमारे क्या रहेंगे, सीरीज में कनेक्टेड रहेंगे, तब हम क्या कर सकते हैं, ये इक्वेशन को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, अपनी इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी निकाल सकते हैं। ठीक है, ये क्या होगी हमारी इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी। कब होगी मगर ये इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी, जब वो सीरीज में होंगे, जब सीरीज में लगे होंगे रॉड तब ये क्या होगी उसकी इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी होगी। ओके, तो ऐसे ही जब हम सीरीज में देखें तो ऐसे ही हम क्या कर सकते हैं, पैरेलल में भी निकाल सकते हैं, बिल्कुल। तो चलिए पैरेलल में निकालते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं thermal conductors in parallel, in parallel combination of thermal conductors. Okay, तो अब पैरेलल में लगाते हैं। अब जब हम पैरेलल में लगाएँगे तो हम क्या मानेंगे कि दोनों का लेंथ सेम है, क्योंकि वैसे ही हम उसको क्या कर सकते हैं, पैरेलल में लगा सकते हैं। ठीक है, एक लाइन ये, ये। अब क्या लेते हैं हम, दोनों कंडक्टर्स लेते हैं, तो उससे क्या हो जाएगा, यहां पे क्या होगा, एरिया अलग हो सकता है, ठीक है, मगर क्या होगी, लेंथ उनकी सेम रहेगी। देखते हैं, तो ये ऊपर में एक थर्मल कंडक्टर लगा है और नीचे में एक थर्मल कंडक्टर, ये दोनों क्या है, अब ये दोनों पैरेलल है यहाँ, ये दोनों इस केस में क्या है हमारे पैरेलल है। तो जब ऐसा कॉम्बिनेशन होगा तो हमें देख के ही समझ में आ रहा है कि यहाँ पे जैसे प्रीवियस वाले में क्या थी हमारी एरिया सेम था, तो ऐसे कॉम्बिनेशन में क्या होगी हमारी लेंथ सेम होगी दोनों की, और ये दोनों थर्मल कंडक्टर्स क्या है हमारे पैरेलल यूज हो रहे हैं अभी। ओके, और क्या डाटा होगा, टेम्परेचर, दोनों का टेम्परेचर सेम रहेगा। यहाँ पे पूरा टेम्परेचर क्या है T1, और इस तरफ पूरा टेम्परेचर क्या रहेगा T2, मतलब एक पूरे बार में ऐसा लगा हुआ है दो ठो थर्मल कंडक्टर, ठीक है। थर्मल कंडक्टिविटी देखते हैं इनकी, तो दोनों की अलग अलग होगी, इसकी होगी K1 और K2। तो जब ऐसे थर्मल कंडक्टर्स लगे होंगे तो इस केस में हम इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी कैसे निकालेंगे देखते हैं। तो सेम इसको हम कैसे लेंगे, इलेक्ट्रिकल सर्किट जैसे लेंगे, जैसे रेजिस्टर्स पैरेलल में लगे गए, लगे हुए हैं हमारे। तो जब रेजिस्टर्स पैरेलल में लगे रहते हैं तो उस केस में हम इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैसे निकालते हैं इलेक्ट्रिक सर्किट में, अपॉन करके one by R equivalent equal to क्या हो जाएगा, one by R one plus one by R two, ऐसे निकालते हैं। इस केस में जब रेजिस्टेंस पैरेलल रहते हैं तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हम ऐसे निकालते हैं। तो इसी को यूज करके हम क्या करेंगे, इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी निकालेंगे। और हमें पता है कि आर क्या होता है, थर्मल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, एल बाई के, यही होती है वैल्यू। बस इस वैल्यू को हमें यहाँ पे रेसिप्रोकल करके पुट करना पड़ेगा। ओके, तो पुट करते हैं, तो ये ऊपर हो जाएगा, तो नीचे वाली टर्म जो एल है वो कहाँ आएगा, नीचे आएगा, और ऊपर क्या आएगा, के। तो के कौन सा आएगा, के इक्विवेलेंट आएगा, क्योंकि आर इक्विवेलेंट में हम पुट कर रहे हैं। ओके, और हम अब हमें क्या रखना है, एरिया रखना है। तो एरिया क्या होगा, दोनों का अलग अलग भी रख सकते हैं, ए वन ए टू। और यदि हम एज्यूम कर लें, यदि हम एज्यूम कर लें कि दोनों का एरिया सेम है, if A one is equal to A two is equal to A, दोनों का एरिया क्या कर लेते हैं हम, एज्यूम कर लेते हैं कि क्या है, सेम है, क्योंकि जनरली सिंपली सिंपल कंडीशन ही पूछेगा, नहीं हुआ तो हमें एक एक एरिया रखना पड़ेगा नॉर्मल इस इक्वेशन में। तो हम एज्यूम कर लेते हैं कि दोनों का एरिया सेम है। तो उस केस में जो ऊपर एरिया वाली वैल्यू है, मतलब जो इक्विवेलेंट एरिया होगा, जैसे वहां पे हमने previously L one plus L two रखा था जस्ट प्रीवियस में, यहां पे जो एरिया आएगा उसको हम क्या लिखेंगे, टू ए लिखेंगे। क्यों? क्योंकि दोनों एरिया क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, और दोनों ए वन ए टू, जैसे हमने टू एल किया था सेम वैसे। ओके, और नीचे क्या आ जाएगा हमारा, एल। लेंथ तो नॉर्मल है, यहाँ पे ऐड नहीं होगी, प्रीवियस में ऐड हो रही थी। ओके, तो ये हो गया इक्विवेलेंट का। अब वन बाई आर वन, तो आर वन की वैल्यू क्या होगी, नी ऊपर आ जाएगा के वन एरिया और नीचे क्या आ जाएगा हमारा एल, एल सेम ही है तो सिर्फ एल लिखेंगे। Are to की वैल्यू लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, K two A by L. अब यहां से A L, A by L, A by L क्या हो जाएगा, तीनों से कैंसिल आउट हो जाएगा। यदि यहां से मैं कॉमन निकाल लूं तो वो इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हमारी इक्वेशन क्या बचेगी, के इक्विवेलेंट और टू रहेगा साथ में उसके इक्वल टू एल भी कैंसिल आउट हो गया है, K one plus K two, यही इक्वेशन बनेगी। अभी टू को मैं नीचे दे दूं तो के इक्विवेलेंट क्या आ जाएगा मेरा, K one plus K two by two. तो जब थर्मल रेजिस्टेंस क्या होंगे, पैरेलल होंगे, तब हम ये इक्वेशन यूज करेंगे और उस केस में हमारा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या आएगा, ये आएगा। तो ये क्या है, इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी। कब, जब थर्मल कंडक्टर्स क्या लगे हुए हैं, पैरेलल लगे हुए हैं। तो जब पैरेलल लगे होंगे तो हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी निकालने के लिए, क्योंकि इसी की मदद से हमें क्या होगा, हम इसी से हीट फ्लो रेट पता कर सकते हैं, क्योंकि जब तक हमें थर्मल कंडक्टिविटी पूरे सिस्टम की नहीं पता होगी तब तक हम कैसे हीट ट्रांसफर निकालेंगे। ओके, तो ये हुआ। अब हम क्या करते हैं, एक क्वेश्चन बनाते हैं हीट ट्रांसफर का, जिसमें क्या होगा, कंडक्टर्स कनेक्टेड भी होंगे और थर्मल रेजिस्टेंस का यूज भी होगा, क्योंकि हम ऐसा एक क्वेश्चन बनाए नहीं है, प्रीवियस वीडियो में हमने नॉर्मल क्वेश्चन बनाया था। ओके, तो क्वेश्चन देखते हैं अब एक फर्स्ट क्वेश्चन, तो रीड करते हैं क्या बोल रहा है। Iron bar having length L one zero point one metre, एक आयरन बार है जिसकी लेंथ एल वन है, of area of cross section, cross section area मतलब जिससे हीट फ्लो होगी, वो बोल रहा है zero point two zero metre square, thermal conductivity K one उसकी कितनी है 79 watt per metre kelvin, and a brass having length L two 0.1 metre, ठीक है, एक ब्रास है और उसकी भी लेंथ सेम है, 0.1 0. सेम है, ठीक है। Area cross section A two equal to 0.02 metre square, area भी सेम है, लेंथ भी सेम है, and thermal conductivity K two 109 watt per metre kelvin. Okay, thermal conductivity अलग है। Are soldered end to end, क्या किए दोनों को हम एंड टू एंड क्या कर दिए, ऐसे सोल्ड कर दिए। इसमें क्वेश्चन में डायग्राम गिवन है, मैं आपको डायग्राम दिखाऊंगा। As shown in the figure, the terminal ends of the two rods are maintain at 373 kelvin and 273 kelvin. तो दो, एक आयरन रॉड है, एक ब्रास रॉड है, दोनों की लेंथ सेम है, एरिया सेम है, थर्मल कंडक्टिविटी अलग अलग है, और दोनों को सोल्डर कर दिए हम, और दोनों के एंड का क्या दिया है, टेम्परेचर दिया है। एक एंड का टेम्परेचर क्या है, 373 केल्विन है, और अगले का 273 केल्विन है रेस्पेक्टिवली। कंप्यूट निकालने बोला है हमें first the temperature of the junction between two bars, दोनों जो सोल्डर हुए हैं दोनों के बीच का टेम्परेचर निकालो कितना है। Equivalent thermal conductivity of the composite bar, पूरे बार की इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी निकालो, और heat current through the composite bar, heat current निकालने बोला है, इसका मतलब क्या, हीट फ्लो रेट निकालने बोला है, तो वो चीज को हमें कैलकुलेट करने बोला है। ओके, तो सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। डायग्राम में आपको दिखाता हूं कैसा डायग्राम दिया है क्वेश्चन में, और क्वेश्चन पढ़ के भी हमें समझ में आ रहा है कि कैसा डायग्राम होगा। तो क्वेश्चन का डायग्राम कैसा है, एक आयरन बार है, एक ऐसे आयरन बार है और इसके साथ एक ब्रास वायर कनेक्टेड है। बीच से दोनों क्या है हमारे, सोल्डर्ड है। और क्या दिया है, दोनों के एंड का टेम्परेचर दिया है। देखते हैं कितना टेम्परेचर दिया है। ऐसे क्वेश्चन में डायग्राम है, टी नंबरिंग, ओके नंबरिंग भी दिया है क्वेश्चन में। T one equal to three seventy three kelvin में टेम्परेचर है और इस एंड का टेम्परेचर कितना है, T two equal to two seventy three kelvin. Okay, ये क्या दिया है हमें, टेम्परेचर दिया है दोनों एंड का, और बीच का जो टेम्परेचर है, जो हमें जंक्शन का टेम्परेचर निकालने बोला है, उसको क्या नेमिंग दिया है, टी जीरो। ओके, फर्स्ट वाला कौन सा बार है हमारा, आयरन का, और सेकंड वाला है हमारा ब्रास का। दोनों क्या है, सोल्डर है, और दोनों की थर्मल कंडक्टिविटी की वैल्यू भी दी है के वन और सेकंड वाले की के टू। ओके, तो गिवन वैल्यूज लिखते हैं। ये डायग्राम हमें क्वेश्चन में गिवन है, तो गिवन वैल्यूज लिखते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, तीन चीज यहाँ पे निकालना है। तो एल वन दिया है और वो किसके बराबर है, एल टू के बराबर है, और कितना है, 0.1 मीटर स्क्वायर। जैसे हमने अभी कंडीशन लेके डिराइव किया था वैसा ही कंडीशन दिया है, 0.1 मीटर स्क्वायर। ए वन और ए टू भी बराबर है। आयरन बार का क्रॉस सेक्शनल एरिया, मतलब जिस एरिया से हीट फ्लो होगी, 0.02 मीटर स्क्वायर, 02 मीटर स्क्वायर। ओके, और क्या दिया है हमें, थर्मल कंडक्टिविटी दी है के वन की, मतलब आयरन की कितनी थर्मल कंडक्टिविटी है, 79 watt per metre kelvin, watt per metre kelvin. अभी आपको यूनिट्स एकदम अच्छे से समझ में आ रही होगी, क्योंकि हमने प्रीवियसली एकदम अच्छे से यूनिट्स को देखा है कि क्या यूनिट्स होती है सबकी, कैसे वो डिराइव होती है और कैसे आती है। ब्रास की थर्मल कंडक्टिविटी कितनी दी है, 109 वॉट पर मीटर केल्विन। ओके, तो क्या क्या चीज हमको निकालनी है यहाँ पे, यहाँ पे हमको निकालना है सबसे पहले तो एक जंक्शन का टेम्परेचर निकालना है, टी जीरो निकालना है, इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी निकालनी है दोनों सिस्टम की, कि दोनों सिस्टम की थर्मल कंडक्टिविटी कैसे कंडक्ट करेंगे दोनों सिस्टम हीट। और हमें क्या करना है, हीट करंट निकालना है। हीट करंट मतलब क्या, हीट फ्लो रेट निकालना है, हीट ट्रांसफर निकालना है, कितना हो रहा है टाइम के साथ। ये तीनों चीजों को क्या करना है, हमें कैलकुलेट करना है। ओके, तो सॉल्व करते हैं। तो हम क्या करते हैं, जो हमने थर्मल रेजिस्टेंस लिया है उसके बारे में हम इसको कैसे अप्लाई करेंगे वो देखते हैं। इस पूरे जो नेटवर्क है, मतलब ये जो हमें कंडीशन दिया है, इसको हम थर्मल रेजिस्टेंस के फॉर्म में बनाते हैं, मतलब इलेक्ट्रिकल एनालॉजी यूज करके बनाते हैं। ओके, तो कैसे बनेगा, फर्स्ट रेजिस्टेंस जो आयरन बार देगा, फिर सेकेंड रेजिस्टेंस। जब भी हम हीट ट्रांसफर का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो ऐसे हम क्या करते हैं, उसको बनाते हैं ताकि हमें आसानी हो। T1 दिया है 373 केल्विन जो इस पॉइंट का टेम्परेचर होगा, और T2 दिया है हमें 273 केल्विन जो इस पॉइंट का टेम्परेचर होगा। निकालना क्या है हमें, बीच का जो जंक्शन का टेम्परेचर है T0, इसको कैलकुलेट करना है। और ये जो हमारे रेजिस्टेंस है ये क्या है हमारा R1 और ये रहेगा हमारा R2। ये कौन से रेजिस्टेंस रहेंगे, हमारे थर्मल रेजिस्टेंस रहेंगे। और हीट कैसे फ्लो होगी, यहां से Q। अब एक चीज याद रखिएगा, हीट जो है वो हमेशा सेम फ्लो होती है, मतलब इससे भी पूरी सेम फ्लो होके जाएगी। मतलब जितना हीट ट्रांसफर इस हिस्से में हो रहा होगा उतना हीट ट्रांसफर पूरे में हो रहा होगा, मतलब हीट की वैल्यू चेंज नहीं होती, हीट सेम फ्लो करती है। तो यदि हम टोटल हीट फ्लो निकाल लिए इन दोनों टेम्परेचर के बीच का, तो हम उसी हीट फ्लो को यहां यूज करके T0 निकाल सकते हैं। ऐसे हम क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, तो फर्स्ट हम क्या करते हैं, फर्स्ट हम थर्मल रेजिस्टेंस निकालते हैं, R1 और R2 निकालते हैं। तो कैसे निकालते हैं, R1, R1 का हमारा फॉर्मूला क्या आया था, फिर उसके बाद हम इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लेंगे। तो पहले हम हीट ट्रांसफर मतलब हीट करंट को निकाल लेते हैं। एक बार हीट करंट निकल गया तो बाकी सारी चीजें निकालना एकदम आसान हो जाएगा। थर्मल कंडक्टिविटी ऐसी निकल जाती है फॉर्मूले से, ठीक है। तो हम पहले आ, क्या करते हैं, हीट करंट निकाल लेते हैं, मतलब हीट कितना ट्रांसफर हो रही है वो निकाल लेते हैं। तो R1 का क्या होगा, L1 by K one A, ऐसी हम थर्मल रेजिस्टेंस निकालते हैं। ओके, L1 की वैल्यू पुट करते हैं, कितनी दी है हमें L1 की वैल्यू, 0.1, 0.1, K1 की वैल्यू 79 गिवन है, आयरन की थर्मल रेजिस्टिविटी K1 की वैल्यू 79, ओके, और एरिया कितना है 0.02 मीटर स्क्वायर दोनों का, इंटू 0.02, सब मीटर में है तो कोई टेंशन नहीं है। तो R1 की वैल्यू यहां से कितनी आ जाएगी, मतलब फर्स्ट आयरन कितना रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा, थर्मल रेजिस्टेंस, इसको हम सॉल्व करेंगे तो 0.063 आ जाएगा। और थर्मल रेजिस्टेंस की यूनिट क्या थी, हमने प्रीवियसली डिराइव किया है, केल्विन पर वॉट क्या होती है, इसकी यूनिट होती है। तो ये क्या आ गया हमारा, एक थर्मल रेजिस्टेंस आ गया। ऐसी सेम हम क्या कर सकते हैं, R2 निकाल सकते हैं, बिल्कुल। तो R2 कैलकुलेट कर लेते कितना होगा, R2 क्या होगा, L by L2, दोनों तो सेम है, K2A, दोनों चीज तो सेम है, कोई दिक्कत नहीं। तो L2 हमारा कितना है, 0.1 मीटर स्क्वायर ही है, डिवाइड बाय इसकी थर्मल कंडक्टिविटी कितनी है, ब्रास की, ब्रास की है 109 वॉट पर मीटर केल्विन, तो ये कितना हो जाएगा 109 इंटू एरिया भी दोनों का सेम है 0.02 मीटर स्क्वायर का। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा R2 कितना आ जाएगा, मतलब ब्रास कितना रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा उसकी वैल्यू आ जाएगी 0.045, 045 केल्विन पर वॉट इसकी यूनिट। तो मैंने भी सॉल्व करके देखा है, आप भी सॉल्व करेंगे, एग्जैक्ट इतनी वैल्यू आएगी, एक भी वैल्यू का डिफर नहीं होगा। ओके, तो अब हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, एक इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं इस सर्किट का। मतलब एक प्रकार से हम क्या कर रहे हैं, कितना वो हीट फ्लो का रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर रहे हैं वो निकाल रहे हैं। तो देखते हैं इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्यों आएगा। क्यों मैं ऐसा कर रहा हूं, क्योंकि ये दोनों चीज कैलकुलेट करके हम आसानी से क्या निकाल सकते हैं, हीट करंट निकाल सकते हैं। तो आर इक्विवेलेंट क्या होगा, R one plus R two. क्यों ऐसा होगा, क्योंकि दोनों क्या है, सीरीज में लगे हुए हैं। ओके, दोनों की वैल्यू को जोड़ते हैं, zero point zero six three plus zero point zero four five, तो कितना आ जाएगा हमारा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, इसकी वैल्यू आएगी हमारी zero point one zero eight kelvin पर वॉट। ये क्या आ जाएगा हमारा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की वैल्यू आ जाएगी। अब ऐसा हम क्यों किए, क्योंकि हम सीधा अब यहाँ से क्या कर सकते हैं, हीट ट्रांसफर का फॉर्मूला निकाल सकते हैं। ये एच क्या है हमारा, हीट फ्लो रेट है, मतलब क्या होगा Q by T या del Q by T, del Q by del T, जो भी बोले। तो ये क्या होगा Q by T, मतलब हम हीट का फ्लो रेट देख रहे हैं, टाइम के साथ देख रहे हैं। तो ऊपर क्या होगा डेल टी, मतलब एक प्रकार का पोटेंशियल ड्रॉप जो यहाँ पे हो रहा है, ये वहाँ पे पोटेंशियल ड्रॉप होता है इलेक्ट्रिकल में, यहाँ पे क्या हो रहा है टेम्परेचर ड्रॉप हो रहा है। और नीचे क्या आएगा हमारा आर इक्विवेलेंट, वहाँ पे रेजिस्टेंस रहता है, यहाँ पे हमारा क्या है एक प्रकार का ये थर्मल रेजिस्टेंस है जो हमने लिखा है यहाँ पे। ओके, तो इसकी वैल्यू की पुट करते हैं हम, डेल टी कितना है हमारा 373, मतलब कितना टेम्परेचर है दोनों पॉइंट्स के बीच में, 373 माइनस 273, तो 373 माइनस 273, ऑब्वियसली बात है 100 आएगा। और इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना है 0.108, तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारा एच कितना आ जाएगा, एच की वैल्यू आ जाएगी हमारी 925.92 वॉट्स, 925.92 वॉट्स आ जाएगा। और हम यदि यहाँ पे वो देखें, यूनिट्स देखें, तो रेजिस्टेंस की यूनिट क्या है, केल्विन पर वॉट. तो यहाँ पे नीचे में वॉट रहे, मतलब, अ, केल्विन पर वॉट, तो नीचे में केल्विन ऊपर में वॉट रहेगा, और इसका खुद का भी एक केल्विन होगा टेम्परेचर डिफरेंस का। तो केल्विन केल्विन कैंसिल, सिर्फ वॉट बचेगा। तो ये क्या आ गई हमारी हीट की यूनिट what. What I, इसका मतलब आपको तुरंत समझ में आ जाना चाहिए कि क्या है वो, जूल्स पर सेकंड है, मतलब हम हीट फ्लो रेट निकाल रहे हैं, टाइम के साथ निकाल रहे हैं। तो हमारी हीट ट्रांसफर की वैल्यू आ गई यहाँ से। ओके, तो हमारे ये एक आंसर आ गया जो हमें निकालने बोला था। वो क्या चीज निकालने बोला था, हमें हीट करंट निकालने बोला था, तो वो चीज हमने कैलकुलेट कर ली। <coughs> ओके, अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट चीज हमें क्या निकालना है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है, तो वो भी कैलकुलेट कर लेते हैं। चलिए इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस भी कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे, जब दोनों सीरीज में लगे थे तो क्या था इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, अभी हमने कैलकुलेट किया two K one K two नीचे डिवाइड में क्या था, K one plus K two. ऐसे निकाल सकते हैं हम, बिल्कुल अभी हमने डिराइव किया। तो के वन क्या है हमारा 79, two into seventy nine into one zero nine divide by क्या होगा 79 प्लस 109। तो कितना आएगा हमारा इक्विवेलेंट थर्मल रेजिस्टेंस यहाँ पे, जैसे हम इसको सॉल्व करेंगे <clears throat> 91.6, 91.6 आएगा, ओके। और यूनिट क्या होगी, जो इनकी यूनिट थी वॉट पर मीटर केल्विन। तो ये क्या आ गया हमारा, एक और आंसर आ गया। एक और चीज हमें क्या निकालनी है यहाँ पे, हाँ जंक्शन का टेम्परेचर निकालना है, ओके। क्या चीज निकालनी थी हमें, जो बीच जंक्शन है उसका क्या टेम्परेचर होगा, ये वाला टी जीरो टेम्परेचर क्या होगा दोनों के मीटिंग पॉइंट का। तो हमने हीट फ्लो रेट निकाल लिया। अब हमने देखा कि इलेक्ट्रिकल सर्किट से यहां से भी सेम हीट फ्लो होगी और बीच से भी क्या होगी, इस पॉइंट से भी क्या होगी, सेम क्यू हीट ही फ्लो होगी। तो अब हम इसी हीट फ्लो को लेके, हमें पता है ये दोनों पॉइंट्स के बीच में कितनी हीट फ्लो हो रही है, तो ये दोनों टेम्परेचर को हम क्या कर सकते हैं, रिलेट करके निकाल सकते हैं। और रेजिस्टेंस, थर्मल रेजिस्टेंस कितना लेंगे, सिर्फ आर वन की वैल्यू लेंगे, मतलब zero point zero six three kelvin पर वॉट की वैल्यू लेके ये दोनों पॉइंट्स के बीच में हम क्या कर सकते हैं, अपना टेम्परेचर निकाल सकते हैं। तो ये बहुत आसान तरीका है इसको सॉल्व करने का। तो निकालते हैं, क्या निकालना है हमें, जंक्शन का टेम्परेचर, दोनों जहां पे मीट कर रहे हैं वहां का, मतलब टी जीरो निकालना है हमें, ओके। तो निकालते हैं। तो फिर से हम क्या करेंगे, अपना हीट ट्रांसफर का फॉर्मूला लेंगे, एच इक्वल टू क्या, del T by R one, simple सा फॉर्मूला। अब यहां पे डेल टी क्या होगा, 373 माइनस टी जीरो टेम्परेचर, और नीचे क्या आएगा हमारा, सिर्फ आर वन था तो आर वन की वैल्यू पुट कर लेते हैं। देख सकते हैं हम 373 माइनस टी जीरो, सिर्फ आर वन पुट करेंगे क्योंकि अभी हम इतने हिस्से का ही कैलकुलेट कर रहे हैं। ये फायदा होता है इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस की मदद से सॉल्व करने का हीट ट्रांसफर के क्वेश्चन को। तो आर वन की वैल्यू हमारी कितनी आई थी, 0.063, तो आ जाएगी जीरो, 0.063। अब हमें हीट ट्रांसफर की वैल्यू पता है कितनी हमने कैलकुलेट कर ली थी, 925.92। तो हीट ट्रांसफर की वैल्यू कितनी है हमारी, 925.92 है। तो H की वैल्यू पुट करेंगे हम 25.92, एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, 925.92, ओके। और ये नीचे वाली टर्म क्या हो जाएगी, इसके साथ इंटू हो जाएगी, इंटू 0.063, ओके। ये दोनों इंटू हो गए यहाँ पे, इक्वल टू में क्या रहेगा यहाँ पे, 373 माइनस टी जीरो। अब क्या करते हैं, टी जीरो को इधर ले आते हैं, ये पूरी टर्म को उधर ले जाते हैं। तो T zero equal to 373 minus bracket में पूरी ये वाली टर्म 925.95 इंटू सिक्स थ्री। ऐसे देख के आपको लगेगा, मगर वहाँ का 373 से वहाँ का टेम्परेचर कम ही आएगा, जंक्शन का टेम्परेचर। ओके, तो यहाँ से हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारा टी जीरो कितना आ जाएगा, मतलब जो हमें जंक्शन का वो टेम्परेचर निकालने बोला है उसकी वैल्यू आ जाएगी हमारी, अ, three one four point six six, three one four point six six. Okay, यदि आप इसको इक्विवेलेंट लेना चाहें तो इक्विवेलेंट आंसर आएगा हमारा 315 केल्विन। तो ये क्या आ जाएगा टी जीरो का टेम्परेचर। और ऑब्वियस ही बात है 373 से तो कम ही होगा वहाँ का टेम्परेचर, क्योंकि हीट फ्लो हो रही है, देख सकते हैं। तो टी जीरो की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी, 315 केल्विन आ जाएगी। एकदम सही, सबसे बड़ा टेम्परेचर, बीच का छोटा, एकदम छोटा। तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। और इलेक्ट्रिकल एनालॉजी से क्या होता है कि और हमें फायदा मिल जाता है, क्वेश्चन क्या हो जाते हैं हमारे आसानी से सॉल्व हो जाते हैं। ओके, तो आप कभी भी नोट कर सकते हैं। तो ये हुआ हमारा कंडक्शन वाला पार्ट कंप्लीट। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं कन्वेक्शन शुरू करते हैं। कंडक्शन वाला पार्ट हमने पूरा कर लिया, सारी चीजें देख ली। अब हम नेक्स्ट शुरू करते हैं कन्वेक्शन के बारे में कि क्या होता है कन्वेक्शन। और हमने प्रीवियसली देखा कि कन्वेक्शन कैसे होता है, मॉलिक्यूल्स के डिस्प्लेसमेंट के कारण होता है। मतलब कोई भी मॉलिक्यूल हीट लेगा और वो मूव करने लग जाएगा, ठीक है। तब क्या होगा, तब होगा हमारा कन्वेक्शन होगा। वरना बा-, दूसरा इसका अला-, अपोजिट क्या होता है, कंडक्शन, जिसमें पार्टिकल्स अपनी जगह में ही वाइब्रेट करते हैं और वाइब्रेट कर करके ही दूसरे पार्टिकल्स को हीट ट्रांसफर करते हैं। रेडिएशन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से होता है, मगर कन्वेक्शन में क्या होता है, पार्टिकल्स उड़ते हैं हीट लेके। तो देखते हैं क्या होता है कन्वेक्शन। ये क्या है हमारा second heat transfer, second mode of heat transfer. First mode of heat transfer हमने कंडक्शन पूरा कर लिया। तो convection is the process in which heat is transferred. Heat कैसे होगी transfer, from one point to another by actual motion of matter. मतलब मैटर का क्या होगा यहाँ पे, एक्चुअल मोशन होगा। फ्रॉम कहाँ से कहाँ होगा, from region of high temperature to a region of low temperature. कैसे मैटर का ट्रांसफर होगा, हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर में। ओके, जैसे कोई भी ऑब्जेक्ट रख दिए और वो ऑब्जेक्ट से क्या होगी, एयर क्या होगी, आ, मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट गर्म रखा हुआ है और उससे एयर का क्या हो रहा है, कॉन्टैक्ट हो रहा है, तो वो एयर क्या होगी, गर्म होगी और उसकी डेंसिटी कम होगी, वो ऊपर चले जाएगी। फिर कोल्ड एयर आके उससे कॉन्टैक्ट करेगी। तो ऐसे करके क्या हो रहा है, मॉलिक्यूल्स मूव करके क्या कर रहे हैं, हीट ट्रांसफर कर रहे हैं। ये कहाँ हो सकता है, जब कहीं पे एटमॉस्फेयर है, जहाँ पे कोई मीडियम है, वहाँ पे होगा कन्वेक्शन, चाहे वो कोई भी फ्लूइड मीडियम हो। This process of heat transfer takes place only in liquids. ठीक है, ये जो प्रोसेस है हीट ट्रांसफर का, ये किसमें होता है, सिर्फ लिक्विड्स में होता है और एयर या फ्लूइड्स हम बोले, फ्लूइड्स में भी होता है ये चीज। ओके, मतलब जो भी ऐसा भी पार्टिकल है जो भी फ्लो करेगा उसमें ऐसा टाइप का हीट ट्रांसफर होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो ये कन्वेक्शन का डेफिनेशन, मतलब कैसे होगा कन्वेक्शन, एक्चुअल मॉलिक्यूल्स के मोशन से होगा। ठीक है, मतलब एक मॉलिक्यूल हीट लेगा और वो अपनी पोजीशन चेंज कर लेगा, मॉलिक्यूल डिस्प्लेस होंगे यहाँ पे, जो भी मीडियम रहेगा बीच में।
ओके, दीदी हम एक फोटो से देखें तो यहाँ से हम देख सकते हैं तीनों एग्जाम्पल, जहाँ पे भी हीट ट्रांसफर होगा वहाँ पे तीनों मूड्स रहेंगे हीट ट्रांसफर के, मगर हम कैलकुलेट किसको करेंगे, जो सबसे ज्यादा डोमिनेटिंग रहता है वहाँ पे। तो जैसे हम देखें कि एक कंटेनर में हम क्या कर रहे हैं, वाटर को बॉईल कर रहे हैं, और ये एक प्रकार का क्या है, इंडक्शन। आप अपने घर में देखे होंगे इंडक्शन में हम खाना बनाते हैं, या हम बोल सकते हैं माइक्रोवेव जैसा। माइक्रोवेव में पूरा कवर्ड रहता है, बस ये नीचे क्या है, इंडक्शन है। ये क्या कर रहा है, उसको हीट कर रहा है। अभी हम उससे कॉन्टेक्ट में भी नहीं रखे, मतलब उठा के पकड़ के ही रखे हुए, तो भी ये क्या करेगा, रेडिएशन से इसमें हीट देगा। यही इंडक्शन और माइक्रोवेव की खास बात रहती है कि वो रेडिएशन यूज करके क्या करते हैं, हीट देते हैं। ठीक है, तो इसके अंदर जो वाटर भरा हुआ है, नीचे के जो वाटर के मॉलिक्यूल्स आप देख सकते हैं, वो हीट होके क्या हो रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, और जो ऊपर के ठंडे मॉलिक्यूल्स होंगे वो नीचे होंगे। ऐसे करके क्या हो जाएगा, पूरा इसके अंदर क्या हो जाएगा, सेम टेम्परेचर हो जाएगा। तो जब मॉलिक्यूल्स ऐसे मूव करके जाएँगे, मॉलिक्यूलर डिस्प्लेस होंगे, तो उसको हम क्या बोलेंगे, कन्वेक्शन बोलेंगे। उसको हम क्या बोलेंगे, कन्वेक्शन। ओके, और जो रॉड में जो हीट जनरेट होती है, मतलब जो फिजिकल कॉन्टेक्ट से ट्रेवल करती है, उसको हम क्या बोलते हैं, कंडक्शन। ये चीज अभी हमने डिटेल में पढ़ी कि कंडक्शन क्या होता है। ओके, तो ये था, मतलब मॉलिक्यूल्स डिस्प्लेस होंगे यहाँ पे, फ्लूइड्स में होता है, हवा एयर में। जैसे आप एक और एग्जांपल देख सकते हैं कन्वेक्शन का, बैलून्स में। बैलून्स में हम क्या करते हैं, आप देखे होंगे जितने भी बलून्स होते हैं, वेदर बलून्स तो बहुत ऊपर ऊपर तक जाते हैं, वहाँ पे क्या रहता है, एक तो यहाँ पे ऐसा बॉक्स लगे रहता है जो गर्म हवा क्या है, जिसमें आप देखे होंगे गर्म हवा मतलब आग लगे रहती है मैक्सिमम टाइम। वो क्या करता है, इधर की हवा को पूरा गर्म करके बलून के ऊपर भेज देता है। तो जितनी भी ऊपर गर्म हवा भरती जाती है वो क्या होती है, हल्की होने के कारण बलून को ऊपर उठाने लग जाती है। तो इसका मतलब जो इधर पास की हवा है जिसको वो गर्म कर रहा है, उसके मॉलिक्यूल्स मूव होकर बलून के टॉप में चले जा रहे हैं, मतलब मॉलिक्यूल्स डिस्प्लेस हो रहे हैं। ऐसे प्रकार के हीट ट्रांसफर को हम क्या बोलते हैं, कन्वेक्शन बोलते हैं। ओके, डायग्राम को क्लियरली विजिबल होगा। यहाँ पे मैक्सिमम क्या होती है, आग देखना आप हमेशा फायर जलते रहती है थोड़ी सी, आप जब भी बलून को देखे होंगे। ओके, तो वो यहाँ के मॉलिक्यूल्स को, एयर के मॉलिक्यूल्स को गर्म करता है और वो बलून में भरते जाएगा। जितनी गर्म हवा बलून में भरते जाएगी उतना बलून क्या होते जाएगा, उड़ने लग जाएगा। क्यों? क्योंकि कम एयर की, मतलब हॉट एयर की डेंसिटी कम होती है, इसलिए तो एक प्रकार का क्या हो रहा है, यहाँ से लेके अंदर तक मॉलिक्यूल्स का डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, एक प्रकार की हीट ट्रांसफर हो रही है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, कन्वेक्शन बोलेंगे एक प्रकार का। ओके, आगे बढ़ते हैं और सबसे मेन बड़ा आप एग्जांपल देख सकते हैं जो पूरे अर्थ में कन्वेक्शन का एग्जांपल होता है। पूरा अर्थ में क्या होता है, फ्लूइड से भरा है, लिक्विड एयर से भरा है, कहीं पे क्या होती है, अनइवन हीट मिलती है। कैसे, इसका एक और एग्जांपल आप ले सकते हैं, एक जगह कहीं रात है, एक जगह कहीं सुबह रहती है। या दूसरा आप एग्जांपल ले सकते हैं जो अर्थ का इक्वेटर है, वहाँ पे क्या होता है, हीट ज्यादा रहती है, और जो पोल्स वाला हिस्सा है, क्योंकि अर्थ ऐसा टिल्टेड रहता है सन के अप, तो इक्वेटर में क्या होती है, हीट ज्यादा पड़ती है, और पोल्स क्या रहते हैं, ठंडे रहते हैं। आप देखे होंगे एक पोल तो जमा भी हुआ है हमारा। तो ऐसे क्या होता है, ठंडी और गर्मी के कारण क्या होती है, जो अंदर एटमॉस्फेयर की एयर है वो तो पूरे एटमॉस्फेयर में ट्रैप है, वो क्या करेगी, पूरा रोटेट होगी अर्थ में, तो गर्म हवा अलग जाती है, ऊपर चले जाती है, ठंडी हवा उसकी प्लेस ले लेती है। मतलब पूरे अर्थ में जो हमारे मौसम आते हैं, ठंडी गर्मी आती है, हवाएं चलती है, ये पूरा एग्जाम्पल है किसका, एक प्रकार का कन्वेक्शन का ही एग्जाम्पल है। अलग अलग जगह के फ्लूइड्स अलग अलग टेम्परेचर के कारण गर्म होकर इधर उधर मूव कर रहे हैं, मतलब पूरा एक अर्थ एग्जाम्पल है कन्वेक्शन हीट ट्रांसफर का। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये एक प्रकार का क्या बन रहा है, साइक्लोन बन रहा है। तो ऐसा भी क्यों बनता है? अनइवन हीट, मतलब इक्वेटर ज्यादा गर्म हो रहा है, इक्वेटर से ट्रेड विंड, मतलब एक ट्रेड विंड करके होती है वो चलती है, तो उसके कारण क्या होता है, ऊपर की हवा अलग है, मतलब पूरा अर्थ में ऐसे सर्कुलेशन हो जाता है हवा का, और जहाँ पे सर्कुलेशन गोल हो गया वहाँ पे क्या बनने लग जाएगा, ऐसा साइक्लोन बनने लग जाएगा। तो ये भी क्या है, एक प्रकार का एग्जाम्पल ही है अर्थ के कन्वेक्शन का, कि जो अर्थ में अलग अलग टेम्परेचर के कारण जो फ्लूइड्स में अलग अलग गर्मी हो रही है, उसी के प्रकार का क्या हो रहा है, ऐसा हो रहा है। जनरली ये हमारे इंडिया में ऐसा नहीं होता, आप देखे होंगे जितने भी अमेरिकन गवर्नमेंट वाले रहते हैं उन लोग हमेशा फंड रखते हैं अपने पास हरिकेन साइक्लोन्स के लिए, क्योंकि वहाँ पे ज्यादा आता है। अभी हम डायग्राम में देखेंगे कि उस तरफ ज्यादा क्यों आता है, ऐसा क्यों कारण से होता है। तो ये भी क्या है, एक एग्जाम्पल है हमारा कन्वेक्शन का, जो साइक्लोन बनता है हमारे अर्थ में। ओके, ये कैसी पिक्चर ली गई है, सैटेलाइट से ली गई है। तो अब कन्वेक्शन भी क्या होता है, दो प्रकार का होता है, एक होता है फ्री, एक होता है फोर्स्ड। इसको हम एकदम सिंपल से समझ सकते हैं। यदि हमने चाय का कप है, है ना, और चाय हमें बहुत गर्म लग रही है, तो हम उसको छोड़ दें कि ठीक है जब ठंडी हो जाएगी तब पियेंगे। तो इसका मतलब क्या है, वो नेचुरली क्या हो रहा है, उसकी जो गर्मी है वो एटमॉस्फेयर में मिल रही है। तो वो क्या हो रहा है, एक प्रकार का नेचुरल कन्वेक्शन हो रहा है, अपने आप हो रहा है। और यदि आप चाय को फूंक के ठंडा करेंगे तो आप क्या कर रहे हैं, फोर्सफुली हवा मार रहे हैं। तो जहाँ पे भी आप फोर्स से हवा मारेंगे उसको हम क्या बोलेंगे, फोर्स्ड कन्वेक्शन बोलेंगे। मतलब आप चाय को फूंक के ठंडा कर रहे हैं तो वो एक प्रकार का क्या है, फोर्स्ड कन्वेक्शन है। और फ्रीली हवा चल रही है तो उसको हम बोलेंगे नेचुरल कन्वेक्शन। ठीक है, तो फोर्स में क्या होगा, हम ब्लो कराएँगे हवा उसमें, मतलब फोर्सफुली हवा का वहाँ पे क्या करेंगे, मूवमेंट देंगे, हवा को वेलोसिटी देंगे, तो वो फोर्स्ड कन्वेक्शन होगा। और फ्री कन्वेक्शन क्या होगा, नॉर्मल, अपने टेम्परेचर डिफरेंस के कारण, नॉर्मल हवा के कारण। तो ये क्या होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। There are two types of convection. First क्या होगा, फोर्स्ड कन्वेक्शन। क्या होता है, इन दिस कन्वेक्शन, इस कन्वेक्शन में is the process in which heat is transfer from one place to other by actual transfer of heated material. ठीक है, actual transfer of heated material मतलब हम क्या करते हैं, उसको फोर्स लगाते हैं और मॉलिक्यूल्स। ओके, तो ये क्या है, नॉर्मल जो फर्स्ट लाइन बता रहा है ये आपको नॉर्मल एक कन्वेक्शन का मतलब डेफिनेशन बता रहा है कि कन्वेक्शन में क्या होता है, एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें हीट एक प्लेस से दूसरी प्लेस में ट्रांसफर होती है। किसके कारण, actual transfer of heated molecules के कारण, molecular displacement, convection, molecules actually transfer हो रहे हैं। तो ये आपको कन्वेक्शन का डेफिनेशन बताया। If heat heated material is forced to move say by a blower और a pump, देन हीट ट्रांसफर, तो इस केस में क्या होगा, जब हम क्या करेंगे उसको, if heated material is forced to move से by a blower of pump, मतलब हम क्या करेंगे, फोर्सली उसको मूव करेंगे। जैसे हम नॉर्मल पंखे के सामने बैठे हैं, पंखा फोर्सफुली हमें हवा मार रहा है, तो पंखा हमारे ऊपर क्या कर रहा है, एक प्रकार का फोर्स कन्वेक्शन कर रहा है। इसको हम और बड़े लेवल पे भी देखते हैं, जैसे कहीं पे भी पंप से हम फ्लूइड ट्रांसमिट ट्रांस मतलब सर्कुलेट कराते हैं, कहीं पे भी आप देखे होंगे फ्रिजर्स में, कहीं पे भी जहां पे भी फ्लूइड जाके हीट कैरी करेंगे तो उसको भी हम एक प्रकार का क्या बोल सकते हैं, फोर्स्ड कन्वेक्शन बोल सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, हम एक मटेरियल यूज करेंगे, फोर्सली हवा को मूव कराएंगे ब्लोअर से, पंप से। पंप भी क्या करता है, पानी मूव करता है, और जहां पे भी वो वाटर मूव करेगा, कहीं से गर्मी हवा लेगा, कहीं से नहीं लेगा, कहीं पे हीट रिलीज करेगा, तो जहां पे भी फोर्सफुली ट्रांसमिशन हो रहा है लिक्विड का, उसको हम क्या बोलेंगे, फोर्स्ड कन्वेक्शन बोलेंगे। The heat transfer in human body is an example of forced convection. तो जो हमारी ह्यूमन बॉडी में हीट ट्रांसफर होता है वो भी एक क्या है, एग्जांपल है फोर्स्ड कन्वेक्शन का। इसको हम कैसे बोल सकते हैं, जो हम, हमारा हार्ट रहता है वो क्या करता है, हार्ट मतलब ब्लड को क्या करता है, पूरे बॉडी में पंप करता है, तो एक प्रकार का पंपिंग एक्शन कर रहा है वो। और जो ब्लड है वो क्या करता है, पूरी बॉडी में सर्कुलेट होता है, अलग अलग प्रकार की हीट क्या करता है वो पूरी बॉडी में सर्कुलेट करता है और रिलीज करता है, मतलब पूरी बॉडी का क्या रखता है, एक टेम्परेचर सेम रखता है। इसको हम एक और तरीके से समझ सकते हैं, जैसे हम थक जाते हैं तो हमारे शरीर में क्या होता है, पसीना निकलने लग जाता है, बॉडी को वो क्या करता है, ठंडा करता है। तो एक प्रकार से क्या होगा, वो होगा। तो जो ह्यूमन हार्ट है वो एक प्रकार का पंप जैसा काम करता है और वो पूरी बॉडी में क्या करता है, हीट को इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड रखता है। ऐसा नहीं कहीं ज्यादा कहीं कम हीट हो जा रही है, ऐसा नहीं करता। तो ह्यूमन हार्ट भी एक प्रकार का पंप का काम करता है और वो एक लिक्विड को भी पंप कर रहा है पूरी चीज का टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए। तो हम हार्ट भी क्या होता है, एक प्रकार का फोर्स्ड कन्वेक्शन का एग्जाम्पल है। सेकंड देखते हैं जो नेचुरली होगा, नेचुरल और फ्री कन्वेक्शन, मतलब हम कोई भी उसमें हवा ब्लो नहीं कर रहे हैं, वो अपने आप एयर के थ्रू ठंडा हो रहा है, ऐसे इस चीजों को हम बोलते हैं। In this process of convection, जो सेकंड वाला कन्वेक्शन होता है मतलब नेचुरल और free, if heated material moves due to difference in density, this मतलब क्या होगा, यहां पे क्या होगा, हीट मटेरियल जो होगा वो कैसे मूव करेगा, डिफरेंस इन डेंसिटी के कारण। सिंपल, इसको हम कैसे समझ सकते हैं, फिर वही अपना सस्ता वाला एग्जांपल, गर्म हवा हमेशा ऊपर की तरफ जाती है। कोई भी यदि गर्म चीज रखी हुई है उसमें हवा कांटेक्ट में आएगी तो वो क्या हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। कोई गर्म चीज के कांटेक्ट में आएगी तो, और वो गर्म हवा कहां चली जाएगी, ऊपर चली जाएगी। जब वो ऊपर जाएगी गर्म हवा तो ये जगह खाली तो नहीं रहेगी, इसके बदले कोई दूसरी हवा आ जाएगी यहाँ पे, जो हवा ठंडी रहेगी, फिर वो गर्म होकर ऊपर चले जाएगी। ऐसे ही क्या होता है अर्थ में, क्या होता है, ऐसे ही सिर्फ यही रीजन के कारण गर्म हवा ऊपर जाती है, उसके प्लेस में ठंडी हवा आ जाती है। ऐसे रीजन के कारण ही अर्थ में ब्रीज चलती है, जिसको हम लैंड ब्रीज, सी ब्रीज बोलते हैं, आगे जाके देखेंगे। तो यही कारण है अर्थ में क्या करने का, हवा चलने का, ठीक है।
तो डेंसिटी डिफरेंस के कारण होगा। जो चीज गर्म हो गई, एयर गर्म हो गई, उसकी डेंसिटी कम हो जाएगी, वो ऊपर चले जाएगी, उसके बदले कोई दूसरी उसकी जगह ले लेगी, ठंडी है, फिर वो गर्म होकर ऊपर चले जाएगी। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, नेचुरल और फ्री कन्वेक्शन। डेंसिटी डिफरेंस के कारण होता है। यहाँ पे कोई भी किसी को फोर्सफुली फ्लो नहीं करा रहा है। जैसे पिछले केस में फोर्स में हम क्या कर रहे थे, ब्लोअर और फैन यूज करके हवा को फ्लो करा रहे थे, फोर्सफुली हवा को फ्लो करा रहे थे। This process of heat transfer is called natural और फ्री कन्वेक्शन। तो ऐसे फ्री हीट ट्रांसफर को क्या बोलते हैं, जिसमें डेंसिटी डिफरेंस के कारण होता है, नेचुरल और free convection, such as heat transfer in waters. जैसे हम नॉर्मली देख सकते हैं जो वाटर्स में क्या होता है, हमारा हीट ट्रांसफर होता है। वाटर में हम एक एग्जांपल देखा अभी, वाटर क्या होता है, बॉईल होता है तो नीचे के मॉलिक्यूल्स ऊपर जाने लग जाएँगे, ऊपर के मॉलिक्यूल्स नीचे आने लग जाएँगे। तो यदि हम किसी वाटर को गर्म करेंगे तो उसके अंदर पूरा हीट ट्रांसफर क्या होगा, एक प्रकार का कन्वेक्शन ही होगा। ओके, तो ये क्या होते हैं, दो टाइप्स, फोर्स्ड और नेचुरल और फ्री। फोर्स मतलब हमने फोर्सफुली फ्लो कराया और नेचुरल मतलब अपने आप हो रहा है। नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा, इसी कन्वेक्शन के कारण क्या होता है, हमारे अर्थ में लैंड और सी ब्रीज चलती है। लैंड और सी ब्रीज का मतलब हवा कहां से आ रही है, लैंड ब्रीज मतलब लैंड से आ रही है, सी से मतलब सी ब्रीज से आ रही है। तो इसी कन्वेक्शन के कारण, टेम्परेचर डिफरेंस के कारण, डे और नाइट के कारण ही क्या होता है, हमारे अर्थ में हवा चलती है। उसका देखते हैं हम हमारा कारण क्या है, ठीक है। तो लैंड एंड सी ब्रीज के बारे में बात करते हैं। तो ड्यूरिंग डे फर्स्ट हम देखेंगे दिन का। तो दिन में क्या होता है, जो जमीन है वो क्या होती है, जल्दी गर्म होती है as compare to water. Water को हम कहां कंपेयर कर रहे हैं, ओशन के वाटर मतलब समुद्र के पानी से, क्योंकि वाटर की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी ज्यादा होती है, उसको गर्म करने में ज्यादा टाइम लगेगा, ठीक है। और लैंड क्या होता है, जल्दी गर्म हो जाता है। तो इसी कारण ऐसा होता है कि मतलब दोनों चीजें अनइक्वल गर्म हो जाती है। देखते हैं डिटेल में। During day land heats up faster than sea. दिन के टाइम में क्या होता है, जब दिन का टाइम है जमीन जल्दी गर्म हो जाती है वाटर के मुकाबले। This occurs because water has greater specific heat capacity. Water की क्या रहती है, specific heat capacity greater, greater रहती है। हमने देखा है 4.18 कुछ जूल्स पर केजी केल्विन होती है हमारी वाटर की स्पेसिफिक हीट, तो ज्यादा होती है, मतलब उसको गर्म होने में टाइम लगेगा, ऐसा नहीं कि वो जल्दी गर्म हो जाएगा। और एक बार गर्म हो गया जल्दी ठंडा भी नहीं होगा, तो वाटर को गर्म होने में टाइम लगता है। And because mixing current disappears the absorbed heat through the greater volume of water. और एक और कारण क्या है, एक तो स्पेसिफिक हीट ज्यादा है, दूसरा कारण क्या है, बहुत सारा पोर्शन क्या है अर्थ में ओशन से कवर है, और क्या होता है पूरा करंट्स चलते हैं वाटर के अंदर, और वाटर का एरिया आप देख रहे हैं कितना बड़ा है, वो कंटिन्यूअसली क्या हो रहा है, मिक्स हो रहा है करंट से, तो इतने बड़े एरिया को वॉल्यूम को गर्म करने में भी क्या होगा, टाइम लगेगा। ऑब्वियसली बात है लैंड का पोर्शन बहुत कम है एज कंपेयर टू अर्थ। यदि हम वाटर के पोर्शन के बारे में बात करें, 70% हमारे मतलब अर्थ पूरा वाटर ही है, और उसके बाद कुछ 30% एरिया क्या है, लैंड। तो वाटर को गर्म होने में एक तो टाइम लगेगा, स्पेसिफिक हीट ज्यादा है। दूसरी चीज क्या है, वाटर में करंट्स चलता है तो वो क्या करता है, हीट को डिस्ट्रीब्यूट कर देता है। यदि कोई एक पोर्शन गर्म भी हो रहा है तो उस पोर्शन को क्या करेगा, उस हीट को वो पूरे वाटर में डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, तो और टाइम लगेगा गर्म होने में।
आगे बढ़ते हैं। The hot air above, the hot air above the land expands and become less dense. तो जब जमीन गर्म हो रही है तो जमीन के जो पास की जमीन ज्यादा गर्म हो रही है, ओशन अभी जल्दी गर्म नहीं हो रहा है, तो जमीन के जो पास की हवा है वो भी क्या होगी, उसके कांटेक्ट में गर्म होने लग जाएगी। एक प्रकार का कन्वेक्शन हुआ, हवा क्या हो जाएगी, ऊपर उड़ने लग जाएगी। गर्म हुई तो लेस डेंस हो जाएगी, तो वो क्या होगी, ऊपर ऊपर उड़ने लग जाएगी। तो hot air above the land expands, मतलब कम डेंस हो गई तो क्या हो जाएगी, फैलने लग जाएगी, एक्सपैंड होने लग जाएगी, and becomes less dense and hence warmer air rises. तो जो गर्म हवा होगी वो क्या होगी, ऊपर की तरफ जाती है, तो गर्म हवा ऊपर की तरफ जाने लग जाएगी, and colder air from the sea takes place. और जब लैंड की हवा ऊपर की तरफ जाएगी, तो जो समुद्र की ठंडी हवा है, जब यहां से कोई चीज ऊपर में गई तो इधर की खाली जगह कोई ना कोई फिल करने आएगा, तो समुद्र की ठंडी हवा क्या हो जाएगी, उसको फिल करने लग जाएगी। समुद्र की ठंडी हवा मतलब लैंड में आने लग जाएगी। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, लैंड ब्रीज बोलते हैं। तो the warmer air from the land moves towards the sea. उसके बाद क्या होगा, जो गर्म हवा है जो लैंड की ऊपर चले गई है वो क्या हो जाएगी, सी की तरफ मूव करने लग जाएगी। To complete the cycle, cycle complete करने के लिए ऑब्वियसली बात है पूरा मिक्सिंग चलते रहेगा ऐसे करके, ठीक है। This creates a breeze from the sea to land. इसी से क्या होगा, एक ब्रीज क्रिएट हो जाएगी समुद्र से लैंड में। कहां ठंडी हवा आ रही है, समुद्र से लैंड में ठंडी हवा आ रही है, और जो गर्म हवा है लैंड की जो ऊपर चली गई है वो साइकिल कंप्लीट करने के लिए कहां जाएगी, वापस सी में जाएगी। डायग्राम से भी देखेंगे, which is called a sea breeze. तो इसको हम क्या बोलेंगे, सी ब्रीज बोलेंगे। जब समुद्र से हवा आ रही है लैंड में तो उसको हम बोलेंगे सी ब्रीज, ओके। और जब लैंड जहां से ठंडी हवा आ रही है उसके ब्रीज के नाम से हम बोलेंगे, ओके। अब रात की बात करें तो रात में क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। सुबह की बात देख ली, सुबह, सुबह क्या हुआ, लैंड जल्दी गर्म हुआ, वहां की हवा गर्म होके ऊपर चले गई, समुद्र को टाइम हो, टाइम लगा गर्म होने में, उसकी ठंडी हवा क्या हो गई, लैंड में आ गई। तो इसको हम क्या बोले, सी ब्रीज, क्योंकि सी से हवा आई। अब रात के टाइम में ड्यूरिंग द नाइट, अब रात के टाइम में बात करें, अपोजिट हैपेंस, उल्टा होता है। कैसे, the land cools faster than sea. जो जमीन होती है वो क्या होती है, जल्दी ठंडी हो जाती है, मगर वाटर जो दिन भर में थोड़ा थोड़ा गर्म हुआ है वो जल्दी ठंडा नहीं होगा, ओशन का water. The warmer air above the sea rises. तो वाटर क्या है, अब लैंड साइंस से ठंडा हो जाएगा, समुद्र नहीं होगा। समुद्र जितना भी गर्म हुआ वो थोड़ा देर रहेगा गर्म अपना। तो उस केस में क्या होगा, समुद्र के ऊपर की जो हवा है वो ज्यादा गर्म होगी एज कंपेयर टू लैंड के ऊपर की हवा। तो समुद्र के ऊपर की हवा क्या हो जाएगी, गर्म होकर ऊपर चले जाएगी और लैंड की ठंडी हवा वहां जाने लग जाएगी। तो the warmer air above the sea rises, तो समुद्र के ऊपर की जो गर्म हवा रहेगी वो राइज करने लग जाएगी। This warmer air is replaced by colder air from the land. अब जब जमीन की हवा ठंडी है तो वो क्या करेगी, उसको रिप्लेस कर देगी जब उसकी जगह खाली हो रही है तो। From the land creating a land breeze. तो जहां से ठंडी हवा आ रही है उसको बोलेंगे, सी से आ रही तो सी ब्रीज, लैंड से ठंडी हवा सी में जा रही है तो उसको हम क्या बोलेंगे, लैंड ब्रीज बोलेंगे। ओके, तो इस चीज को हम क्या कर सकते हैं, डायग्राम से भी समझ सकते हैं।
देखते हैं डायग्राम से। तो फर्स्ट क्या है हमारा, लाइट थोड़ी ज्यादा है, ये क्या है, एक प्रकार का डे का टाइम है। डे के टाइम में क्या हो रहा है, जमीन जल्दी गर्म हो जा रही है, ओशन क्या है, गर्म होने में टाइम लगा रहा है। क्या दो कारण है, एक तो वाटर की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी ज्यादा है, दूसरी बात ओशन करंट क्या करता है, वाटर को मिक्स कर देता है पूरा। तो यहाँ की जो गर्म हवा है वो क्या हो जाएगी, ऊपर चली जाएगी, ठीक है। जब यहाँ जगह खाली हो गई तो समुद्र की जो ठंडी हवा है वो क्या हो जाएगी, यहाँ अंदर आ जाएगी। और साइकिल कंप्लीट करने के लिए ये वार्म एयर कहाँ चली जाएगी, सीधा वापस समुद्र में चले जाएगी। ओके, तो इसी को हम क्या बोलेंगे, कहाँ से हवा आ रही है, यहाँ से सी से लैंड में आ रही है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, सी ब्रीज बोलेंगे, ठीक है। एक प्रकार से इसको हम क्या बोलेंगे, सी ब्रीज, क्योंकि समुद्र से आ रही है। तो डायग्राम में आप देख सकते हैं और साइकिल सर्कुलेशन भी आपको दिख रहा होगा, जहां से गर्म हो रहा है वहां से वार्मर हवा ऊपर जा रही है, समुद्र की ठंडी हवा आ जा रही है। ये क्यों हो रहा है, सब कन्वेक्शन के कारण ही हो रहा है। ओके, अब नाइट की बात करते हैं, ठीक है, कैसे डे और नाइट पता चल रहा है, सन और अब मून। अब नाइट की बात करते हैं तो नाइट में क्या होगा, जमीन जल्दी ठंडी हो जाएगी साए से, समुद्र जो थोड़ा बहुत गर्म हुआ था अब वो मस्त गर्म रहेगा, जल्दी ठंडा नहीं होगा। तो उस केस में क्या होगी, यहाँ की हवा गर्म होने लग जाएगी और वो ऊपर चले जाएगी, ठीक है। अब जब यहाँ जगह खाली हो गई तो जो लैंड की ठंडी हवा है वो क्या करेगी, इसको फिल कर देगी। तो ये क्या बनेगा, लैंड ब्रीज बनेगा। और साइकिल कंप्लीट करने के लिए ये हवा जो होगी वो वापस क्या आ जाएगी, ऊपर आ जाएगी लैंड की। तो इसको हम क्या बोलेंगे, सी ब्रीज। आप देख सकते हैं लैंड ठंडा रहेगा और समुद्र गर्म रहेगा। रात के टाइम में उल्टा होगा, सी वार्मर लैंड कूलर। तो इसमें क्या होगा, कूल लैंड ब्रीज। यहां से क्या होगी, जो सी में चले जाएगी, जहां से ठंडी हवा जा रही है उसका हम नाम देंगे, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, दोनों चीजों को डायग्राम से भी समझ सकते हैं, पिक्चर से भी। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब ये क्या हुआ, ये दिन और रात के कारण जो हवा चली, लैंड ब्रीज सी ब्रीज के बारे में देखते हैं। अब इक्वेटर और पोल्स के कारण जो होता है, मतलब जो ट्रेड विंड फॉर्म होती है उसके बारे में देखते हैं। ओके, तो नेक्स्ट टॉपिक हम बात करते हैं फॉर्मेशन ऑफ ट्रेड विंड्स, कि ट्रेड विंड्स क्या होती है। ये ट्रेड विंड्स बहुत सेंचुरीज से जितने भी शिप्स वाले रहते हैं, शिप्स के कैप्टन रहते हैं, वो क्या करते हैं, इन विंड्स को यूज करते हैं ट्रेवल करने के लिए। तो फॉर्मेशन ऑफ ट्रेड विंड्स देखते हैं क्या होती है trade winds. The trade winds और ईस्टरलाइज, और इसको हम क्या बोलते हैं, ईस्टरलाइज बोलते हैं, are permanent east to west prevailing winds that flow is that flow in the earth's equatorial region. तो क्या होती है, जो जो वेस्ट ट्रेड विंड्स होती है वो क्या होती है, एक परमानेंट ईस्ट से लेके वेस्ट तक की क्या होती है, विंड होती है, जो पूरे अर्थ में इक्वेटर में फ्लो करती है। ओके, तो डायग्राम से देखते हैं इसको। ये डायग्राम आप देख सकते हैं, यहां पे आप इक्वेटर वाला पोर्शन देखेंगे तो इक्वेटर वाला पोर्शन कहां आएगा, बीच में। और जितने भी आपको ये ब्लू एरोज दिख रहे हैं ये सब क्या है हमारे, ये जो पूरा है ये क्या है, हमारी ट्रेड विंड है ये पूरी, जो क्या होती है, इक्वेटर में फ्लो करती है और पूरे इक्वेटर में रहती है ये।
जितनी भी आपको येलो रंग की जितनी भी लाइंस दिख रही है ये तो, और नीचे जो ब्राउन वाली है वो भी क्या है, वो भी ट्रेड विंड ही है, मगर वो अलग अलग पोर्शन की है। ऊपर वाले नॉर्थ पोर्शन की है और नीचे वाले साउथ पोर्शन की, दो दोनों ट्रेड विंड ही है, जो क्या होती है, अर्थ के इक्वेटर से फ्लो करती है। अब कैसे फ्लो करती है, ईस्ट टू वेस्ट। तो ये जो इधर वाला पोर्शन है ये क्या है, हमारा ईस्ट है, ठीक है। ऊपर में नॉर्थ रहेगा, नीचे में साउथ, और इधर वाला पोर्शन क्या रहेगा, हमारा वेस्ट रहेगा। मतलब ये साइड यदि हम देखें वेस्ट और ये साइड हमारा ईस्ट। तो इंडिया कहां पे आता है, हमारा ईस्ट में आता है यदि हम पूरे वर्ल्ड के हिसाब से बोले तो। और इंडिया में यदि हम देखें तो वेस्ट बंगाल कहां पे आएगा, हमारा ईस्ट तरफ आएगा। बोलते हैं वेस्ट बंगाल क्योंकि वो बंगाल का वेस्ट पार्ट है, उसका ईस्ट पार्ट क्या था, जो बांग्लादेश, जिसको अब, जिसको पहले पाकिस्तान बोलते थे, अब वो बांग्लादेश हो गया, ठीक है। तो इंडिया में इस तरफ क्या है, ईस्ट तरफ वेस्ट बंगाल है, वेस्ट तरफ क्या होगा, गुजरात होगा हमारा, नॉर्थ तरफ कश्मीर, और नीचे जो कन्याकुमारी वो क्या होगा हमारा साउथ तरफ। तो ये क्या है, एक परमानेंट विंड रहती है जो ईस्ट से लेके वेस्ट तक चलती है। और कहां चलती है ये, इक्वेटर में ही चलती है। दो प्रकार की होती है, ऊपर वाली जो येलो वाली आपको दिख रही है डायग्राम में, जिसको मैंने रेड से बनाया, वो क्या होती है, हमारी नॉर्थ ईस्टली होती है। और नीचे वाली जो रहती है जो आपको ब्राउन से दिख रही है वो क्या होती है, साउथ ईस्टली होती है। मगर वो चलेगी कैसे, परमानेंट विंड्स है जो ईस्ट से लेके कहां तक चलेगी, वेस्ट से चलेगी। ओके, तो यदि ये डायग्राम में आपको देखने में मुश्किल जा रही है तो मैं आपको एक और डायग्राम दिखाता हूं। ये वाले डायग्राम में भी आप देख सकते हैं, ठीक है। जितने भी येलो एरोज हैं वो क्या है, हमारी पूरी ट्रेड विंड है, और सबका डायरेक्शन आप देख सकते हैं कैसा है, उधर तरफ वाला ईस्ट, इधर तरफ वाला वेस्ट। तो ईस्ट से वेस्ट चलती है ये ट्रेड विंड हमारी, इक्वेटर में ही चलती है, याद रखिएगा। दो हिस्से में रहती है, ऊपर एक नॉर्दर्न पोर्शन की और नीचे जो रेड वाली दिख रही है ये भी ट्रेड विंड ही है, मगर ये किसके पोर्शन के लिए होगी हमारी, ये नीचे साउथ पोर्शन की रहती है, इक्वेटर के नीचे वाले रीजन की रहती है। और इसी के कारण क्या होता है, इसके ऐसे फ्लो होने के कारण और ऊपर वाली जो विंड रहती है उसके ऐसे फ्लो होने के कारण कहां कहां हरिकेन और साइक्लोन की मतलब प्रोबेबिलिटी ज्यादा कहां रहती है, यहां पे हमारी हरिकेन की और यहां पे साइक्लोन की प्रोबेबिलिटी क्या रहती है, एकदम ज्यादा रहती है, सिर्फ इसी विंड के कारण। और इसका डायरेक्शन ऐसा है, ऊपर वाले का डायरेक्शन ऐसा है, दोनों यहाँ पे कांटेक्ट में आते हैं तो यहीं पे हरिकेन और साइक्लोन बनता है। इसलिए अमेरिका वाले ज्यादा प्रिपेयर रहते हैं हरिकेन और साइक्लोन के लिए, और इंडिया वालों को कोई टेंशन नहीं रहता है उतना ज्यादा, ठीक है। और कैसा रहता है, बीच वाला क्या है हमारा इक्वेटर है, बीच से यदि हम देखेंगे, ओके। तो ये क्या है, परमानेंट विंड है जो ईस्ट से वेस्ट चलती है, ईस्ट वो तरफ, वेस्ट इस तरफ। इंडिया कहां पे आएगा हमारा, ईस्ट में आएगा वर्ल्ड के हिसाब से। इंडिया में ईस्ट क्या होगा, वेस्ट बंगाल, और वेस्ट क्या होगा हमारा, गुजरात होगा, ओके। तो ये रहती है हमारी ट्रेड विंड। आगे देखते हैं, trade winds have been used by captains of sailing ship to cross the world's ocean for centuries. मतलब जितने भी कैप्टन्स रहते हैं शिप्स के और <clears throat> आप पुराने जमाने की शिप्स देखे होंगे तो उसमें क्या रहता है, विंड <clears throat> विंड से वो गाइड होती थी पूरा। अभी की शिप तो एकदम आधुनिक आ गई है, वो किससे, टर्बो मशीनरी से चलती हैं, मगर पुरानी जो जितनी भी आप शिप्स देखे होंगे, मूवीज में देखे होंगे, तो उसमें ऐसा क्या रहता है, बड़ा सा कपड़ा लगे रहता है, या हम उसको बोल सकते हैं <clears throat> जो विंड का क्या लेता है, मतलब विंड की पावर लेके क्या करता है, फ्लो करता है। तो पुराने जमाने में यदि सेलर्स लोग रहते थे, यदि उनको विंड का डायरेक्शन अच्छे से पता है तो वो ऑटोमेटिकली क्या कर सकते हैं, अपनी शिप को अच्छे से गाइड कर सकते हैं और विंड एनर्जी का यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। ठीक है, कहां पे फ्लो होती है ये? इक्वेटर में होती है। <clears throat> At equator and polar regions. अब कारण क्या है इसका वो देखते हैं। At equator, equatorial and polar region, यदि हम इक्वेटर की बात करें और पोलार रीजन मतलब जो पोल्स होते हैं अर्थ के, ठीक है, रिसीव्स अनइक्वल सोलार हीट। दोनों क्या होती है, दोनों में अनइक्वल सोलार हीट रिसीव होती है। बीच में इक्वेटर तरफ हीट ज्यादा रिसीव होती है, सोलार पोल्स में तभी जमा हुआ रहता है बर्फ, ठीक है, नॉर्थ पोल में यदि हम देखें, क्योंकि वहां पे हीट कम रिसीव होती है अर्थ ऐसे एंगल के टिल्ट होने के कारण। और इसी का आप एक और कारण भी देख सकते हैं कि जितने भी अफ्रीका के लोग रहते हैं उनका कलर टेक्सचर थोड़ा सा डार्क रहता है, और जितने भी अमेरिका जो लोग ऊपर रहते हैं लोग, वो क्या रहते हैं, ठंडी कंट्रीज में रहते हैं। रशिया एकदम ठंडी कंट्री, तो वहां के लोगों का जो टेक्सचर रहता है वो एकदम क्या रहता है, थोड़ा सा शाइनी रहता है। ठीक है, तो at the equator, at the equator air near the earth surface, यदि हम इक्वेटर की बात करें जो इंडिया से जस्ट थोड़ा सा नीचे रहता है, जो एयर रहती है सरफेस में इक्वेटर के is hot while the air at the upper atmosphere of the pole is cool. तो जो इक्वेटर की हवा रहती है वो क्या रहती है, जमीन ज्यादा गर्म होने के कारण, ज्यादा सनलाइट रिसीव होने के कारण क्या होती है, हॉट रहती है। और जो पोल्स की हवा रहती है वो ठंडी रहती है क्योंकि वहां पे सनलाइट कम रिसीव होती है। So there is a convection current, मतलब ऑब्वियसली बात है हीट ट्रांसफर हो रहा है एक प्रकार का कन्वेक्शन का, पूरा अर्थ एग्जांपल है कन्वेक्शन का। तो एक कन्वेक्शन करंट फॉर्म होता है दोनों पोजीशंस के बीच में। दोनों पोजीशंस के बीच में क्या होता है, कन्वेक्शन करंट फॉर्म होता है, जो कहां से फॉर्म होगा, इक्वेटर से लेके पोल्स तक। ठीक है, तो ये क्या है, इसका कारण है अलग-अलग सनलाइट रिसीव करने के कारण। इक्वेटर ज्यादा रिसीव करता है, पोल्स कम रिसीव करते हैं। ओके, तो ये दोनों डायग्राम हमने देखा। अब देखते हैं air at the equatorial surface rising and moving out. तो जो एयर है, जो इक्वेटोरियल सरफेस की जो एयर है वो क्या होगी, गर्म होगी, तो वो राइज करेगी, ऑब्वियसली बात है उसकी डेंसिटी कम हो जाएगी, गर्म हवा ऊपर की तरफ जाती है। And moving out towards the pole, और वो क्या करेगी, पोल्स की तरफ मूव होना शुरू हो जाएगी। ठीक है, जैसे हमने अभी लैंड ब्रीज और सी ब्रीज में देखा, सेम वैसी। And descending and streaming in towards the equator. अब क्या होती है, वो पूरा पोल्स तक नहीं जाती है, नॉर्थ का जो लैटिट्यूड रहता है 30 डिग्री, वहां से वो डिसेंड होके वापस आ जाती है। देखेंगे कैसे। तो क्या बोला, पहले तो एयर जो इक्वेटर की है वो गर्म होगी, राइज होगी और पोल की तरफ मूव करने लग जाएगी। And moving out towards the pole, descending and streaming in towards the equator, descend होगी और वापस स्ट्रीम होके इक्वेटर तरफ आ जाएगी। ठीक है, ये चीज देखते हैं कैसे एक और डायग्राम में।
तो ये डायग्राम में आप देखेंगे तो जो इक्वेटर की जो एयर है, इक्वेटर की जो एयर है वो क्या हो रही है, राइज हो रही है, जा रही है, मतलब पहले तो गर्म होके राइज हुई, उसके बाद क्या हो गई, डाउन होके स्ट्रीम इन वापिस हो गई। मतलब जो नॉर्थ 30 डिग्री लैटिट्यूड से ही वो क्या हो जाती है, वापिस आ जाती है, पूरा पोल्स तक नहीं जाती वो, इसलिए वो बोला डाउन स्ट्रीमिंग इन और फिर वापस इक्वेटर में आ जाती है। ये जो रीजन है आप देख रहे होंगे, ये क्या है, हवा का एक कन्वेक्शन करंट है यहाँ पे जो बन रहा है। उधर तरफ वाला पोर्शन ठंडा होगा एज कंपेयर टू यदि हम इक्वेटर की बात करें, क्योंकि ज्यादा क्या कर रहा है ये सनलाइट रिसीव कर रहा है, तो पूरा पोल्स तक नहीं जाती है वो, नॉर्थ थर्टी डिग्री लेटीट्यूड से क्या हो जाती है, घूम के वापस आ जाती है। ठीक है, तो ये क्या है हमारा पूरा, जितने भी व्हाइट एरोज दिख रहे हैं आपको, ये क्या है, ट्रेड विंड का डायरेक्शन है इक्वेटर के पास में। ओके, आगे देखते हैं। While the speed air close to the poles is zero. अब जो एयर की स्पीड रहती है पोल्स के पास वो क्या रहती है, लगभग जीरो रहती है। क्यों? क्योंकि अर्थ की रोटेशनल स्पीड भी अलग-अलग होती है, इक्वेटर में ज्यादा होती है, पोल्स में क्या होती है, कम होती है, तो उससे एयर में भी इफेक्ट पड़ता है। While speed air closest to the poles is zero, poles के पास जो लगभग एयर की स्पीड रहेगी वो जीरो रहेगी। So air descends not at the poles, मतलब पोल्स में वो क्या होती है, डिसेंड नहीं होती, but at 30 degree north latitude से ही वो क्या हो जाती है, डिसेंड होके वापस आ जाती है, जैसे अभी हमने डायग्राम में देखा, and return to the equator, और क्या होती है, इक्वेटर में रिटर्न हो जाती है। This is called trade wind, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, ट्रेड विंड बोलते हैं। Hence steady wind, steady wind मतलब एकदम स्टडी होती है, ब्लो होते रहती है, from north to east to the equator near the surface of the earth is called trade wind. North east to the equator मतलब नॉर्थ वाला पोर्शन ये होगा और ईस्ट वाला पोर्शन ये, मतलब ऐसे आ रही है। ठीक है, फिर से एक बार देखते हैं, steady wind blow from north east, तो नॉर्थ ऊपर वाला हिस्सा, ईस्ट ये वाला हिस्सा, तो ऐसे एयर आ रही है इसका मतलब। तो जो स्टडी एयर है ब्लो हो रही है, नॉर्थ ऊपर वाला हिस्सा, ईस्ट ये वाला हिस्सा, तो ऐसे जो ब्लो होती है इसी को हम क्या बोलते हैं, ट्रेड विंड्स बोलते हैं। एकदम ऊपर से नहीं आती, थोड़ा बीच से ही आती है। ओके, तो नॉर्थ ईस्ट मतलब वो ये वाला पोर्शन बोल रहा है, यहां से शुरू होकर इधर ब्लो हो, वो चीज वो बनाना चाह रहा है। Okay, it is an example of a natural convection. तो ये किसका एग्जांपल है, एक प्रकार के नेचुरल कन्वेक्शन का ये एग्जांपल है। ऑब्वियसली बात है क्योंकि सारी चीजें अर्थ में नेचुरली हो रही, कोई उसको फोर्सफुली करा नहीं सकता, तो ये बहुत अच्छा एग्जांपल है किसका, नेचुरल कन्वेक्शन का एग्जांपल है। तो याद रखिएगा, जो गर्म हवा है वो जाके सीधा इक्वेट मतलब पोल्स तक नहीं जाती, वो 30 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड से ही क्या हो जाती है, वापस हो जाती है। तो आप यहां पे इस डायग्राम में इसको देख सकते हैं, ये वाले पोर्शन में, ये वाले पोर्शन में आप उसको देख सकते हैं कि वो कहां से रिटर्न हो जा रही है, वापस हो जा रही है, क्योंकि पोल की जो स्पीड रहेगी वो लगभग क्या रहेगी, जीरो रहेगी वहां पे। ऐसी बहुत सारी विंड्स होती हैं जो चलती हैं, आप अलग-अलग जोन में देख रहे होंगे। वेस्टलीज ऊपर चलती है, नीचे भी एक वेस्टलीज वाली विंड चलती है। तो ये सब है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, ट्रेड विंड को समझना, जो ईस्ट से वेस्ट फ्लो होती है। ओके, तो इस लेक्चर में इतना ही, कन्वेक्शन वाला पार्ट हमने पूरा कंप्लीट कर लिया। अब नेक्स्ट लेक्चर जो होगा उसमें हम क्या देखेंगे, रेडिएशन के बारे में देखेंगे। तो अभी तक के लिए इतना ही, थैंक यू।